गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप लोग अच्छे होंगे। जैसा कि आप लोग स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, आज हम एट्थ क्लास का उर्दू बी का सिलेबस पढ़ने जा रहे हैं। उर्दू थ्री का मतलब होता है कि ये आपका उर्दू बी है है ना, जिसमें जिन बच्चों के पास जान पहचान की बुक है वो इसको देखेंगे। अगर उनके पास अपनी ज़बान बुक है तो उनका सिलेबस मैं अपलोड कर चुकी हूँ, है ना, वो वो वाला सिलेबस देख लेंगे, ठीक है। तो चलिए इसे शुरू करते हैं, देखते हैं इसमें हमें क्या क्या पढ़ना है। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि ये आपका 24-25 का सिलेबस है, जान पहचान आपकी बुक का नाम है, एट्थ क्लास का सिलेबस है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे कुछ आपके चैप्टर पिछली क्लास के दिए गए हैं। इस पूरी लाइन में जो भी चीज़ें मिलेंगी वो पिछली क्लास की मिलेंगी, तो अगर आप रिवाइज़ करना चाहें तो एक बार रिवाइज़ कर सकते हैं। इसके बाद देखिए यहाँ जो आपको पढ़ना है वो क्या पढ़ना है, औरतों का दर्जा, ये आपकी नज़्म है, इसे पढ़ना है। इसके अलावा लोकगीत, ये आपको पढ़ना है, ठीक है। यहाँ ये सारी जो चीज़ें हैं ये आपके मतलब की नहीं है, यहाँ बस ये बताया गया कि जो भी चीज़ आप पढ़ेंगे उसे अच्छे से डिटेल में पढ़ेंगे, ठीक है। लफ्ज़ मायने, इमला, स्पेलिंग्स और आपकी जो राइटिंग है, ये सारी चीज़ें आप लोग बहुत अच्छे से करेंगे ताकि आपको नंबर अच्छे मिल सके, राइट। आगे आ जाते हैं, एम एस सुब्बा लक्ष्मी आपको पढ़ना है, जुगनू जो आपकी नज़्म है ये आपको पढ़ना है, वो सुबह कभी तो आएगी ये वाली आपको चैप्टर जो है आप बीती ये आपको पढ़ना है। इसके बाद मिर्ची नामा जो हसन ख्वाजा हसन निज़ामी का इंशाइया है ये आपको पढ़ना है, ठीक है। अगर हम ग्रामर की बात करते हैं तो ग्रामर में देखिए आपको वाहिद जमा, मुतज़ाद अल्फाज है ना, लफ्ज़ों और मुहावरों को जुमलों में इस्तेमाल करना है। इसके बाद मुतरादिफ़ अल्फाज है, मुज़क्कर मुअन्नस हैं और हम हम आवाज़ अल्फाज हैं, ये सारी चीज़ें आपको पढ़नी हैं। तो बेटा देखिए ए टू जेड जितना भी आपका सिलेबस है सब मैं पिछले साल पढ़ा चुकी हूँ, हालांकि इस साल मैं फिर से दोबारा पढ़ाऊँगी इंशाल्लाह। लेकिन अगर जैसे मान लीजिए वक्त की कमी होती है तो आप लोग उनसे ही पढ़ लें, है ना, चीज़ें कुछ चेंज नहीं होंगी, चैप्टर तो एज इट इज़ रहने वाला है। जो चैप्टर हट गए हैं आप उन्हें ठीक है ना पढ़ें, लेकिन जो आपके चैप्टर इसमें इंक्लूड हैं वो हैं तो सेम वही चैप्टर, तो आप पुरानी वीडियो से भी सहारा ले सकते हैं। लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में और कमेंट बॉक्स में डाल दूँगी, आप वहाँ से देख लीजिएगा, ठीक है। जितना भी आपका ग्रामर वर्क है या जो आपकी ये तहरीरी महारत है जिसमें हमें ख़त और दरख्वास्त वगैरह पढ़नी है या फिर हमें मजमून पढ़ने हैं, तो ये सारी चीज़ें अपलोड हैं, आप ये देख सकते हैं। जैसे यहाँ आप देखिए भाई की शादी में शिरकत के लिए तीन दिन की छुट्टी चाहिए, है ना। फिर आपको दोस्त को ख़त लिखकर बताना है कि भाई भाई की शादी है, आओ दावत है तुम्हारी, ठीक है। इसके अलावा आपको दोस्त को ख़त लिखकर यौम आज़ादी के मौके पर वज़ीर आज़म ने जो प्रोग्राम कराया था उसके बारे में पूरा आपको अहवाल बयान करना है, उसके क्या क्या हाल रहे, है ना। मज़ामीन की अगर हम बात कर लेते हैं, जिसे आप ऐसे बोलते हैं, तो ऐसे में आपको यौम आज़ादी, हमारा मुल्क हिंदुस्तान, मौसम गर्मा, मौसम गर्मा मतलब होता है गर्मी का मौसम, ठीक है। यहाँ देखिए लिखा है ना मौसम गर्मा यानी गर्मी का मौसम। इसके अलावा ईद उल फित्र, रक्षाबंधन, है ना, मौसम बरसात, ये सारी चीज़ें आपको क्या करनी है, पढ़नी है, ठीक है। ये सब हमारे चैनल पे अपलोड है। ये आपका फर्स्ट टर्म का सिलेबस ख़त्म होता है।
इसके बाद आपके फ़र्स्ट टर्म के एग्ज़ाम्स होंगे। अगर आपको कोई कन्फ्यूज़न हो, कोई डाउट हो तो आप लोग मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, ठीक है। वैसे आपके सारे चैप्टर्स, सारी वीडियोज़ अपलोड हैं बढ़िया से एकदम। चलिए आगे आ जाते हैं। फर्स्ट फर्स्ट टर्म कंप्लीट होने के बाद सेकंड टर्म के आपके एग्ज़ाम्स शुरू हो जाएंगे, आ, मतलब सेकंड टर्म आपको पढ़ना है। तो सेकंड टर्म में देखिए पहले तो मैम यहाँ पे ये लिखा है कि भाई आपके जो भी टीचर हैं, सर हैं या मैम, वो जो फर्स्ट टर्म में आपने गलतियाँ करी हैं उनको समझाएं कि भाई ये ये नहीं करना है आपको, राइट। इसके बाद आपको एक लड़की का गीत है ये पढ़ना है, सैयद मुश्ताक अली ये आपको पढ़ना है, पहले जंग आज़ादी का सिपह सालार ये पढ़ना है, अब्र बहार ये पढ़ना है, इब्न सीना ये आपको पढ़ना है। तो ये कुछ चैप्टर्स थे जो आपको पढ़ने हैं। जल्दी जल्दी आप लोग अपनी बुक में टिक कर लीजिए कि कौन आपको फर्स्ट टर्म में पढ़ने हैं और कौन आपको सेकंड टर्म में पढ़ने हैं। इसके बाद अगर हम लोग ग्रामर की बात करते हैं तो फिर से आपको वाहिद जमा मुतज़ाद, लफ्ज़ों और मुहावरों को जुमलों में इस्तेमाल करना है, मुज़क्कर मुअन्नस है, है ना। इसके बाद फ़ेल की निशानदेही करनी है आपको, फिर साहब लायक है, इस्म है, सिफ़त है, उनकी तारीफ़ है, तो ये सारी चीज़ें आपको करनी है। तहरीरी महारत में फिर से आपको क्या करना है, एप्लीकेशंस लिखनी है, जिसमें आपको बताना है प्रिंसिपल को कि भाई हमारे स्कूल में खेल का सामान नहीं है तो आ, मतलब मेहरबानी करके जो खेल के सामान होते हैं वो सारी चीज़ें आप मंगवा दें, बहुत मेहरबानी होगी आपकी, है ना। या फिर अपने वालिद साहब को आपको ये बताना है कि भाई आपकी पढ़ाई कैसी चल रही है, ठीक। इसके बाद अगर आप मज़मून की बात कर लेते हैं तो जो मज़ामीन है आपके, इसमें आपको पसंदीदा खेल, वक्त की अहमियत, स्कूल का सालाना जलसा और यौम जमहूरिया पढ़ना है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हमारे चैनल पर अपलोड है, अगर आपने नहीं देखी हैं तो आप देख सकते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया, लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा और फर्स्ट कमेंट में भी मैं डाल दूँगी, तो आप वहाँ से देख सकते हैं, ठीक है। इसके बाद देखिए इकतीस जनवरी तक ये सब चीज़ें आपको फिनिश कर लेनी है, क्योंकि उसके बाद आपका फाइनल टर्म का एग्ज़ाम होगा, राइट। और एक चीज़ जो सबसे इम्पॉर्टेंट है वो आपको याद रखनी है कि भाई जब आपका फाइनल टर्म का एग्ज़ाम होगा तो उसमें फ़र्स्ट टर्म और सेकंड टर्म दोनों का सिलेबस पूछा जाएगा, ठीक है। तो सारे चैप्टर्स आपको अच्छे से पढ़ने हैं। मैं हर वीडियो में ये बात बता रही हूँ ताकि आप लोग कन्फ्यूज़न का शिकार ना रहें कि भाई बच्चे कंफ्यूज रहते हैं कि मैम ऐसा करना है नहीं करना है, वो बड़ा मतलब कंफ्यूजन में हो जाते हैं कि पता नहीं फर्स्ट टर्म आएगा दोबारा में नहीं आएगा। तो देखिए यहाँ पे बिल्कुल अच्छे से मेंशन है कि सालाना इम्तिहान में पूरा निसाब पूछा जाएगा, तो आप पूरे निसाब को तैयार करेंगे, ठीक है। फिर चाहे पेपर में आए या ना आए वो बात की बात है, जब इन्होंने लिखा है तो हो सकता है कि क्वेश्चंस आ जाएं, ठीक है। तो आप अच्छे से तैयारी कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.